Hello Friends, मैं हूं Ranjan and welcome to Dronacharya Education. दोस्तों, आप तो जानते हैं कि ये हमारा Teaching Aptitude का एक PYQ Series चल रहा है और ये हमारा PART 7 है उस सीरीज का। अगर आपने प्रीवियसली जो सारे वीडियो डाले गए हैं, जैसे कि 1 से लेकर 6 तक, अगर आपने नहीं देखा उन वीडियो को, प्लीज़ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप उन वीडियो को अच्छे से देखो, जिससे आप जो भी क्वेश्चंस हम डिस्कशन किए हैं उसको ठीक से समझ सकें और ठीक से अपने आने वाले एग्जाम में उन क्वेश्चंस का ठीक से आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। ठीक है, इसलिए हम ये सीरीज लाए हैं। All you need is to believe yourself. इसका यही मतलब है कि आप खुद पर तो विश्वास करके देखो कि आप क्या कर सकते हैं। अगर आप खुद पर भरोसा है, विश्वास है, तो आप बहुत अच्छे तरह से आगे बढ़ सकते हैं। ठीक है, उसके लिए सिर्फ एक छोटा हार्डवर्क करना है, हार्डवर्क और थोड़ा सा स्मार्ट वर्क भी करना है। ठीक है, तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल सबसे ऊपर हो जाएगा। चलो बढ़ते हैं हमारे आज के पहले क्वेश्चन से। Question number 1, if a child from the primary section is shy and quiet, what should a teacher do? अगर प्राथमिक कक्षा का एक बच्चा शर्मीला और शांत है तो आपको शिक्षक के हिसाब से क्या करना चाहिए? इग्नोर द चाइल्ड, उस बच्चे को नज़रअंदाज कर देंगे। Try to make him more comfortable, उसे ज़्यादा सहज महसूस कराने की कोशिश करेंगे। या फिर discuss it in the staff room, staff room में उसके बारे में चर्चा करेंगे। Make him sit with a talkative child, उसको एक बातूनी बच्चे के साथ बैठाएंगे। तो आप भी इस क्वेश्चन का आंसर करने के लिए ज़रूर ट्राई करें। ठीक है, हम पहले ऑप्शन से शुरू करते हैं। इग्नोर द चाइल्ड, हम चाइल्ड को इग्नोर नहीं करेंगे। इग्नोर एक टीचर के हिसाब से हम किसी भी चाइल्ड को क्लासरूम में इग्नोर नहीं करेंगे, तो हमारा पहला ऑप्शन कट हो गया। Try to make him more comfortable, उसे ज़्यादा सहज महसूस कराने, कराने की कोशिश करेंगे, तो ये हो सकता है। Discuss it in the staff room, staff room में हम डिस्कस नहीं करेंगे। एक टीचर के हिसाब से हम ट्राई करेंगे कि हर कोई प्रॉब्लम जो कि बच्चे से रिलेटेड है उसको क्लासरूम में ही खुद ही सॉल्व करने की प्रयास करते हैं, ठीक है। तो स्टाफ रूम्स में उसके बारे में कोई भी चर्चा नहीं करेंगे। Make him sit with a talkative child, उसे किसी भी बात में तो यह ये करने से एक टॉकेटिव चाइल्ड से यदि हम बिठाएंगे उसके पास, टॉकेटिव चाइल्ड के पास, तो क्या होगा, क्लासरूम और भी डिस्टरबेंस क्रिएट होगा, क्लासरूम में बहुत सारा डिस्टरबेंस क्रिएट होगा, ठीक है, और वो कुछ भी नहीं सीख पाएगा। तो हमारा सही आंसर होगा यहाँ पे option number B, try to make him more comfortable. उसे सहज महसूस करना, कराने की कोशिश करेंगे तभी वो फ्रीली एंड कंफर्टेबली क्लासरूम में एक्टिव होगा और उसका पार्टिसिपेशन भी अच्छा रहेगा। बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। Question number two, an ideal teacher should concentrate on. एक आदर्श शिक्षक को किस बात पर ध्यान देना चाहिए? कंटेंट टू बी टॉट, पढ़ाई जाने वाली सामग्री, स्टूडेंट्स कैपेसिटी, विद्यार्थियों की क्षमता, family background of the child, बच्चे की पारिवारिक पृष्ठभूमि, या फिर ऑल ऑफ the above. इसमें क्या होगा, एक आइडियल टीचर का कंसंट्रेशन में क्या इंक्लूड होगा? तो पहले ऑप्शन यदि देखेंगे हम, कंटेंट टू बी टॉट, क्या पढ़ाया जा रहा है उसके ऊपर ध्यान होना चाहिए एक टीचर को, सही है। यहाँ पे option number A, students capacity, कि एक स्टूडेंट का कैपेसिटी कैसा है, तो कैसा है मतलब, मतलब अलग-अलग स्टूडेंट्स का अलग-अलग कैपेसिटी होता है। जैसे कि special children like, uh, gifted children, उनका आईक्यू ज़्यादा होता है, मतलब उनका कैपेसिटी थोड़ा ज़्यादा होता है सीखने के लिए। जैसे हम, uh, स्पेशल चिल्ड्रन में और भी इंक्लूड कर सकते हैं, डिसेबल्ड चिल्ड्रन भी आते हैं उनके अंडर, तो उनका भी क्या होता है, उनको भी थोड़ा टाइम लग, लगता है अलग-अलग चीज़ें सीखने के लिए, तो उनका कैपेसिटी अलग होता है गिफ्टेड चिल्ड्रन से। तभी उसी के हिसाब से क्या करना चाहिए, एक आइडियल टीचर को पढ़ाना चाहिए, तो ये भी ध्यान में रह-, होना चाहिए। C, family background of the child, उसका फैमिली में क्या चल रहा है, उसके फैमिलियर प्रॉब्लम कुछ है कि नहीं है, किस बैक, किस फैमिली से आया है, वो भी उसके ऊपर भी कंसंट्रेट होना चाहिए एक टीचर को। तो यहाँ पे सभी ऑप्शन आपका, आपका ठीक हो जाएगा। तो सही आंसर क्या होगा, option number D, all of the above होगा यहाँ पे। बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। Question number three, which of the following skills make a good teacher. उनमें से कौन सा कौशल एक अच्छा शिक्षक बनाता है। लैंग्वेज भाषा, रीडिंग, कम्युनिकेशन या फिर एक गुड पर्सनालिटी। इसमें से क्या होगा सही आंसर? लैंग्वेज, हाँ ठीक है, ये सही होगा। भाषा ठीक होना चाहिए, जैसे कि मदर टंग होना चाहिए। रीडिंग पढ़ना, कम्युनिकेशन संचार, एक गुड पर्सनालिटी, एक अच्छा पर्सनालिटी भी होना चाहिए। ठीक है, यदि हम कम्युनिकेशन ऑप्शन को देखेंगे तो क्या होगा इसमें, एक अच्छा लैंग्वेज भी होने से भी कम्युनिकेशन अच्छा होगा। अच्छे से पढ़ना, मतलब एक टीचर पढ़ रहा है तो क्या होगा, स्टूडेंट सारे ठीक से सुन रहे होंगे, ठीक से पढ़ने से ठीक से सुनेंगे सभी चीज़, तो क्या होगा, कम्युनिकेशन अच्छा होगा। लैंग्वेज, अच्छा लैंग्वेज बोल रहा है मदर टंग में और उसका लैंग्वेज, टीचर का लैंग्वेज बहुत ही अच्छा है, क्लियर है, तो क्या होगा, तो क्या होगा इस, इसमें कम्युनिकेशन बहुत अच्छा होगा। तो यहाँ पे कम्युनिकेशन ही इसके अंडर में आ रहे हैं। ये लैंग्वेज, रीडिंग, गुड पर्सनालिटी तभी होगा जब कम्युनिकेशन अच्छा होगा। तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा आपका, आपका ऑप्शन नंबर सी। बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। Question number four, if a child shows behavioural problems then what would you do. यदि एक बच्चे में आपको व्यवहारिक समस्याएं दिखाई देती है तो आप क्या करेंगे? Take him to the principal, उसे प्रधान, प्रधानाध्यापक के पास ले जाएंगे। पनिश हिम, उसे दंड देंगे। टॉक टू हिज पेरेंट्स, उसके माता पिता से बात करेंगे। या फिर बी पेशेंस विद देम, उसके साथ धैर्यवान रहेंगे। तो यहाँ पे हम पहले ऑप्शन जब देखेंगे, take to him to the principal, principal के पास ले जाएंगे। प्रिंसिपल देखो, यदि एक चिल्ड्रन का कुछ भी प्रॉब्लम हुआ, पहले मैं बोल चुका हूँ कि उसका बिहेवियरल प्रॉब्लम है, तो जो भी प्रॉब्लम होगा टीचर को कोशिश करना चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा उसका प्रॉब्लम क्लासरूम में ही खुद ही सॉल्व करना, करने के प्रयास जरूर करना चाहिए एक टीचर को, अच्छे टीचर को। तो उसको प्रिंसिपल के पास नहीं ले जाएंगे, ये ऑप्शन नहीं होगा। पनिश हिम, हम तो जानते हैं उसको पनिश नहीं कर सकते, नहीं कर सकते, तो ये भी हमारा, जैसे कि आप जानते हैं corporal punishment is banned in our India, so ये भी ऑप्शन आपका कट हो गया। C option, talk to his parent, उसके माता पिता से बात करेंगे। तो ये एक ऐसा प्रॉब्लम भी नहीं है जो कि माता पिता के पास भी पहुंचकर उसका समाधान किया जा सकता है। तो बी पेशेंस विथ हिम, जिसके पास ये प्रॉब्लम है उसके साथ बहुत अच्छे और धैर्यवान रह के उसका प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। ये एक अच्छा टीचर का क्या है, एक अच्छा टीचर का एक क्वालिटी है। ठीक है, आपका सही आंसर यहाँ पे इसलिए हो जाएगा बी पेशेंस विद हिम, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। Question number four, you have caught a student eating in your class, in such a situation what would you do. आपने एक विद्यार्थी को कक्षा में खान, खाना खाते हुए पकड़ लिया, तो आप क्या करेंगे उस समय? Send him out of the class, उसे कक्षा से बाहर कर देंगे। Give him a tight slap, उसको एक कसकर तमाचा मारेंगे। और insult him in the class, उसको कक्षा में अपमान करेंगे। Stop him and talk to him later, उसे खाने से रोकेंगे और बाद में उसके साथ बात करेंगे। तो क्या होगा यहाँ पे सही आंसर? देखो, send him out of the class. आपको पता है एक अच्छे टीचर कभी भी रूड बिहेवियर नहीं करता स्टूडेंट्स के साथ, तो उसको हम क्लासरूम से बाहर नहीं निकाल सकते, तो ये ऑप्शन हमारा कट हो गया। Give him a tight slap, ये तो बहुत रूड ही बिहेवियर हो गया, ये भी हमारा option cut. Insult him in the class, insult भी नहीं करेंगे। उसका इंटरेस्ट, जब एक स्टूडेंट को हम किसी भी बात पर इंसल्ट करते हैं तो उसका इंटरेस्ट बहुत ही कम हो जाता है और वो ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाएगा क्लासरूम में कोई भी चीज़ सीख, सीखने के लिए। ठीक है, तो हमारा ऑप्शन यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी सही आंसर होगा। स्टॉप हिम, उसको रोकेंगे खाने में और उसको उसके साथ बाद में बात करेंगे इसके बारे में। ठीक है, तो हमारा ऑप्शन है हो जाएगा डी। बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। Question number six, what do you understand by peer group. आप साथी समूह से क्या समझते हैं? Students in in the same class, एक ही कक्षा में विद्यार्थी जो होते हैं वो होंगे पीयर ग्रुप, या फिर people having the same profession, एक ही व्यवसाय में जो लोग होते हैं, और students of the same age, एक ही उम्र के विद्यार्थी जो होते हैं। तो क्या होगा सही आंसर? देखो, हम जब पीयर ग्रुप के बारे में बात करते हैं तो सेम क्लास में होने से भी हम उसको पीयर ग्रुप कहते हैं। सेम प्रोफेशन में भी होते हैं, जैसे आप भी टीचर हो और आप जिस कल आप जिस स्कूल में जॉब कर रहे हो या फिर पढ़ा रहे हो उसमें और भी टीचर हैं, वो भी आपका पीयर ग्रुप ही होंगे। और सेम एज, जैसे कि आपका एज फोर्टीन है तो और दूसरा कोई भी फोर्टीन एज का है तो उसको भी हम पीयर ग्रुप ही कहेंगे। तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जो कि है ऑल ऑफ the above, ये सही ठीक है।
चलो बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। Question number seven, what does memorization depend on? याद करना किस किसके ऊपर निर्भर करता है? कैपेसिटी टू रिमेंबर, याद रखने की क्षमता के ऊपर, इंटरेस्ट, दिलचस्पी के ऊपर, डिस्ट्रैक्शन, व्याकुलता के ऊपर, या फिर आईक्यू। तो क्या होगा यहाँ पे सही आंसर? खुद ही करने के लिए ट्राई करें। देखो मेमोराइजेशन किसके ऊपर निर्भर करता है, याद कैसे रखेंगे और ज़्यादा टाइम के लिए ये रहेगा कैसे? कैपेसिटी टू रिमेंबर, कितना क्षमता है, हम्म हो सकता है। इंटरेस्ट, दिलचस्पी, इंटरेस्ट। देखो आपको याद होगा, देखो आप सभी का एक एक्सपीरियंस होगा कि यदि आप किसी भी सब्जेक्ट में, किसी भी फील्ड में या फिर किसी भी इंफॉर्मेशन के लिए यदि आपका वहाँ पर इंटरेस्ट है तो क्या होता है, वो भी चीज़ वहाँ पे इंक्लूड होता है एक सब्जेक्ट में आपका बहुत दिलचस्पी है। जैसे कि साइंस, साइंस पढ़ना आपको बहुत अच्छा लगता है तो आपको बहुत इंटरेस्ट है आपको इस सब्जेक्ट के ऊपर, तो आप जो भी पढ़ेंगे साइंस के ऊपर बहुत ही अच्छा इसमें क्या करेंगे, परफॉर्मेंस होगा आपकी यहाँ पर। यदि आपको मैथ पसंद नहीं है, बिल्कुल भी पसंद नहीं है आपको मैथ, तो क्या होगा, हम जितना भी कोशिश करेंगे पढ़ने के लिए, अगर आपका इंटरेस्ट नहीं होगा यहाँ पर तो ये हमारा ठीक परफॉर्मेंस नहीं, यहाँ से इस फील्ड में, मैथ के फील्ड में हमारा अच्छा परफॉर्मेंस नहीं होगा कभी भी। तो इसलिए क्या होता है, ये जो मेमोराइजेशन होता है, जो कि याद करना, जिसके ऊपर, जिस फील्ड के ऊपर हमारा ज़्यादा ही इंटरेस्ट होता है वो चीज़ हम जल्दी से सीख पाते हैं उसको याद करके, तो हमारा सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे इंटरेस्ट। डिस्ट्रैक्शन तो नहीं होगा, डिस्ट्रैक्शन से हम याद रख सकते हैं और जल्दी जल्दी ही जल्दी भूल जाते हैं यहाँ से। आईक्यू, आईक्यू डिपेंड करता है, बट इंटरेस्ट सही आंसर होगा और बहुत बेहतरीन ऑप्शन यहाँ पे है। ठीक है, बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। Question number eight, students in the primary school with visual disorder should be. दृष्टि विकार वाले प्राथमिक विद्यालय के बच्चों के साथ क्या करना चाहिए? Excuse to do a lower level than the rest of the class, बाकी कक्षा की तुलना में कम काम करने के लिए कहना चाहिए। Help by parents and friends, माता पिता और दोस्तों को उसकी मदद करनी चाहिए। Treated normally and provided with audio CDs, उसके साथ सामान्य बर्ताव करना चाहिए और उसे ऑडियो सीडी प्रदान करनी चाहिए।
या फिर गिवन स्पेशल ट्रीटमेंट, उसके साथ विशेष व्यवहार करना चाहिए। तो क्या होगा यहाँ पे सही आंसर? देखो प्राइमरी स्कूल में जो भी विजुअल डिसऑर्डर वाले जो भी स्टूडेंट्स हैं उनके साथ क्या करना चाहिए? Excuse to lower lower level than बाकी कक्षा के तुलना में कम काम कम काम करने के लिए बोलेंगे, नहीं ऐसे तो नहीं हो सकता। Help by parents and friends, जो उनके पेरेंट, जो स्टूडेंट्स का पेरेंट्स होते हैं या फिर फ्रेंड्स होते हैं, आशा करेंगे कि वो सारे उसको जो विजुअल डिसऑर्डर होगा जो स्टूडेंट्स का, उनको उसको हेल्प करेंगे। नहीं सब टाइम तो ये हेल्प नहीं कर सकते ना। Treated normally and provided with the audio series. देखो उसके साथ जैसे इंक्लूसिव क्लासरूम में होता है, इंक्लूसिव में क्या होता है, सभी चीज नॉर्मल चिल्ड्रन के साथ स्पेशल चिल्ड्रन भी इंक्लूड होते हैं। तो वहाँ पे क्या करना चाहिए, उनकी जो भी विजुअली डिसऑर्डर होंगे जो भी चिल्ड्रन, उनके साथ बाकी बच्चे के साथ जैसे भी बिहेव करते हैं उनके साथ भी वैसे बिहेव करेंगे। और जैसे जैसे उनका कोई देख नहीं सकते कुछ चीज़, तो क्या करेंगे, क्या करेंगे उस टाइम हम कुछ ऑडियो सीरीज यूज करके उनको अच्छे तरह से पढ़ा सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा option number C, treated normally and provide with audio series. तो बढ़ते हैं हमारे next question, question number nine, what is the best method of learning? अध्ययन का सबसे अच्छा तरीका क्या होगा? रीडिंग पढ़ना, मेमोराइजेशन याद करना, प्रोजेक्ट या फिर प्ले वे खेलने का तरीका। तो क्या होगा यहाँ पे बेस्ट मेथड ऑफ लर्निंग? किस मेथड से हम बहुत अच्छे तरह से सीख सकते हैं? सिर्फ पढ़कर रीडिंग से नहीं, मेमोराइजेशन सिर्फ याद करके याद करके सब कुछ, ये अच्छा मेथड होगा क्या? नहीं, ये भी नहीं हो सकता। प्रोजेक्ट मेथड, प्रोजेक्ट मेथड सही आंसर हो सकता है। प्ले वे मेथड सिर्फ खेलने कूदने का तरीका सही नहीं होगा, बेस्ट मेथड नहीं होगा। प्रोजेक्ट मेथड में क्या होता है एक्चुअली, यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा आपका project method, option number C. Project method में क्या होता है एक्चुअली, कोई भी एक सब्जेक्ट आपको दिया जाएगा, कोई भी टॉपिक के ऊपर आपको कोई भी टॉपिक आपको चूज करने के लिए कहा जाएगा और उसके ऊपर बहुत सारे इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके और अपने भी खुद का आइडिया कुछ ऐड करके उसमें ये प्रोजेक्ट बनाया जाता है। तो यहाँ पे सही आंसर तो बहुत बेहतरीन होगा प्रोजेक्ट मेथड, यहाँ पे बेस्ट मेथड, ये सारे ऑप्शन है।
ठीक है, तो बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। Question number 10, which of the following would not be adequate to जज फॉर्मेटिव असेसमेंट? फॉर्मेटिव असेसमेंट मतलब रचनात्मक मूल्यांकन को परखने के लिए कौन सा ऑप्शन सही नहीं होगा? ओरल क्वेश्चंस, ओरल क्वेश्चंस तो हमारा सही होता है, जैसे कि हम बीच बीच में कोई भी पढ़ाते समय पढ़ाते समय हम बीच बीच में कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, तो ये हमारा फॉर्मेटिव असेसमेंट में हो गया, आ गया। तो एमसीक्यू, एमसीक्यू मतलब तो ये नहीं होगा, हमारा पहला ऑप्शन नहीं होगा ओरल क्वेश्चन। एमसीक्यू ये हो सकता है, ये हमारा जजमेंट फॉर्मेटिव असेस के लिए मैंने जजमेंट नहीं करा जाता। जैसे असाइनमेंट, असाइनमेंट भी फॉर्मेटिव असेसमेंट में आता है। असेसमेंट, असाइनमेंट देख के हम क्या इम्प्रूव हो सकता है, स्टूडेंट्स का कितना तक नॉलेज है, कितने तक आइडिया है और क्या इम्प्रूव हो सकता है उसके बारे में बोल सकते हैं। तो ये फॉर्मेटिव असेसमेंट, असेसमेंट के अंदर आ सकता है। प्रोजेक्ट मेथड भी हमारा जो प्रोजेक्ट्स होते हैं वो भी फॉर्मेटिव असेसमेंट में आता है। तो एमसीक्यू ये क्या होता है, ये एक्चुअली समेटिव में आता है। एक्चुअली एमसीक्यू मतलब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हम किस लिए देते हैं कि समेटिव असेसमेंट मतलब लास्ट में जो भी पढ़ाया गया चीज़ लास्ट में उन स्टूडेंट्स को इवेलुएट करने के लिए हम ये जो है एमसीक्यू का यूज करते हैं। तो हमारा ऑप्शन ये होगा, हमारा समेटिव असेसमेंट जाता है तो फॉर्मेटिव नहीं हो सकता, इसलिए हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। Question number 11, if a child from the primary section is angry, not listening to the teacher and responds negatively, what would you do? अगर प्राथमिक कक्षा का एक बच्चा गुस्सा है, शिक्षक की बात नहीं सुन रहा है और नकारात्मक प्रतिक्रियाएं देता है, तो आप क्या करेंगे? स्कोल्ड हिम, उसको डांटेंगे। कमेंट एग्रेसिवली, आक्रामक रूप से टिप्पणी करेंगे। लीव हिम अलोन, उसे अकेला छोड़ देंगे। Divert his anger to something positive. तो क्या होगा यहाँ पे सही आंसर? देखो आप सभी को पता है कि एक अच्छे टीचर का बिहेवियर एक अच्छा डायरेक्शन में होना चाहिए, तो उसको कभी भी रूड नहीं होना चाहिए। Rude behaviour is not acceptable for a good teacher. So यहाँ पे ऑप्शन ए को यदि देखेंगे तो स्कोल्ड हिम, उसको डांटेंगे नहीं, डांट नहीं सकते, तो ये हमारा ऑप्शन ए कट हो गया। कमेंट एग्रेसिवली, ये तो रूड बिहेवियर हो गया, तो ये भी नहीं होगा। लीव हिम एलोन, उसको अकेला छोड़ सकते हैं क्या? नहीं, ये भी नहीं होगा हमारा ऑप्शन। तो वो जो उसका जो गुस्सा है उसको हम एक पॉजिटिव, किसी भी पॉजिटिव की ओर मोड़ देंगे, तो क्या होगा, ये डी होगा हमारा सही answer. Next question number 12, which of the following problem does a child generally has? कौन सी समस्या जो बच्चों की, बच्चों को आमतौर पर होती है? क्या है? पेम्परिंग पेरेंट्स, लाड प्यार करने वाले माता पिता, लो आईक्यू, हेरिडिटरी प्रॉब्लम्स या फिर none of the above. Actually generally क्या होता है, कौन से एक प्रॉब्लम होता है एक बच्चे के अंदर, तो आपका सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे option number A, pampering parents, लाड़ प्यार करने वाले माता पिता सभी को नहीं मिलते, किसी को मिलते हैं तो किसी के नहीं मिलते, तो जनरली ये प्रॉब्लम ज़्यादा दिखाई देते हैं। लो आईक्यू ऐसा कुछ नहीं है, हेरिडिटरी प्रॉब्लम्स भी नहीं, तो आपका सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Question number 13, you are a good teacher if, आप एक अच्छा शिक्षक और शिक्षिका हैं यदि you have a high IQ, आपका आईक्यू बहुत ज़्यादा है, यू आर पेशेंट, आप धैर्य हैं, यू आर अंडरस्टैंडिंग, आप समझदार हैं, या फिर you are patience and understanding. देखो हम कैसे एक गुड टीचर हो सकते हैं, यदि हाई आईक्यू होगा, हाई आईक्यू सिर्फ होने से गुड टीचर नहीं हो जाते, उनके अंदर पेशेंस होना चाहिए, अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए, ठीक है। तो ये दोनों ठीक हो जाएगा, ये दोनों ऑप्शन डी में आ जा रहे हैं, जैसे कि पेशेंस और अंडरस्टैंडिंग, ये दोनों चीज ऑप्शन डी में है, तो ये होगा हमारा डी आंसर, ऑप्शन डी होगा हमारा सही आंसर। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Question number 14, what is dyslexia? Dyslexia का मतलब क्या है? मेंटल डिसऑर्डर, एक मानसिक विकार है, मैथमेटिकल डिसऑर्डर और एक गणितिक विकार है, रीडिंग डिसऑर्डर अध्ययन विकार है, या फिर बिहेवियरल डिसऑर्डर एक व्यवहारिक विकार है। तो क्या होगा यहाँ पे सही आंसर? डिसलेक्सिया का मतलब होता है एक्चुअली यहाँ पे ये एक लर्निंग डिसऑर्डर है जिससे एक बच्चा क्या करता है, ठीक से पढ़ नहीं सकता। जैसे कि हम बोलेंगे बी डी ओ, तो उसको वो पढ़ेगा बच्चा कैसे, O B D, O B D हिसाब से पढ़ेगा या फिर डी ओ बी हिसाब से पढ़ेगा। और एक एग्जाम्पल लेते हैं जैसे कि dog, D O G, D dog को वो कैसे पढ़ेगा, जी ओ डी हिसाब से पढ़ेगा, ठीक है। तो उसका क्या हुआ, रीडिंग में कुछ प्रॉब्लम आया है, तो ठीक से वो नहीं पहचान सकता कि गॉड लिखा है या डॉग लिखा है, ठीक है। तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, जो कि रीडिंग डिसऑर्डर। डिसलेक्सिया का मतलब होता है रीडिंग डिसऑर्डर। ऐसे और कुछ भी और कुछ टाइप्स के हम लर्निंग डिसेबिलिटीज़ के बारे में जानेंगे यहाँ पर, जैसे कि डिसलेक्सिया यहाँ पे दिया था, आपको पता है डिसलेक्सिया का मतलब है यहाँ पे लर्निंग मतलब सॉरी डिसलेक्सिया का मतलब है डिफिकल्टी इन रीडिंग, ठीक से नहीं पढ़ पाएगा। डिसकैलकुलिया, कैलकुलेशन का मतलब पता है, कैलकुलेशन किससे रिलेटेड है, मैथ से रिलेटेड है, तो डिसकैलकुलिया हो जाएगा आपसे मैथ से, मैथ में जिसका प्रॉब्लम है उसको कहेंगे डिसकैलकुलिया। डिसग्राफिया, ग्राफिया का मीन्स आपको पता है, ग्राफिया, ग्राफिया का मीन्स क्या होता है, लिखना, राइटिंग। तो राइटिंग से जिसका प्रॉब्लम है लिखने से, वो उसको कहेंगे हम डिसग्राफिया। डिस्प्रैक्सिया, डिस्प्रैक्सिया मतलब डिस्प्रैक्सिया और इसको और भी नाम से हम जान सकते हैं, जैसे कि सेंसोरी इंटीग्रेशन डिसऑर्डर। ये किससे रिलेटेड है, जिसको फाइन मोटर स्किल में प्रॉब्लम होता है उसको कहेंगे डिस्प्रैक्सिया। कुछ लिखना है ठीक से नहीं लिख पा रहा है तो उसका हाथ में कुछ प्रॉब्लम है कि फिंगर ठीक से अरेंजमेंट नहीं हो रहा है लिखने के लिए, मोटर स्किल में प्रॉब्लम हो रहा है, तो उसको कहेंगे हम डिस्प्रैक्सिया। डिस फिर उसके बाद आया डिस्फेजिया और aphasia, means difficulty with language, बोलने में कुछ प्रॉब्लम हो रहा है, कुछ भी भाषा, कुछ भी भाषा लैंग्वेज बोलने में प्रॉब्लम हो रहा है तो उसको कहेंगे डिस्फेजिया और एफेजिया। नेक्स्ट है ऑडिटरी प्रोसेसिंग डिसऑर्डर। ऑडिटरी का मतलब तो पता है आपको, सुनने में कोई भी प्रॉब्लम हुआ, जैसे कि difficulty hearing differences between sounds, कैसे साउंड आ रहा है, दो साउंड से अलग अलग प्रकार का, उसको वो डिफरेंशिएट ठीक से नहीं कर पा रहा है, तो उसको कहेंगे ऑडिटरी प्रोसेसिंग डिसऑर्डर। फिर आता है विजुअल प्रोसेसिंग डिसऑर्डर। विजुअल का मतलब पता है आपको, देखना, जैसे कि डिफिकल्टी होगा किसमें, इंटरप्रेटिंग विजुअल इंफॉर्मेशन, कोई भी चीज़ देखने देखकर वो ठीक से इंटरप्रेट नहीं कर पाएगा कि ये, ये मैप है या फिर मैथ है, वैसे चीज़ों का इंटरप्रेट नहीं कर सकता, तो उसको कहेंगे विजुअल प्रोसेसिंग डिसऑर्डर। तो आप इन सभी का स्क्रीनशॉट ले जाएंगे और फिर और आप इस इन सारी लर्निंग डिसेबिलिटीज का आप नोट भी कर सकते हैं, आपको बहुत ही हेल्पफुल होगा आगे। चलो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। यह है हमारा last question, question number 15, what should a good teacher be able to. एक शिक्षक को कौन से काम में सक्षम होना चाहिए? आइडेंटिफाई गिफ्टेड चिल्ड्रेन, प्रतिभाशाली बच्चों को पहचानना, या फिर अंडरस्टैंडिंग ऑल चिल्ड्रंस एबिलिटीज, सभी बच्चों को क्षमताओं को समझना, या फिर आइडेंटिटी लर्निंग डिसेबिलिटीज, सीखने की अक्षमताओं को पहचानना, या फिर नन ऑफ the above. तो यहाँ पे बोला है कि एक good teacher, what should be a good teacher be able to, एक शिक्षक को कौन से काम सक्षम होना चाहिए, अच्छे टीचर को कौन से काम में अच्छे होना चाहिए। अंडरस्टैंडिंग चिल्ड्रंस एबिलिटीज, यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। क्या करेंगे? सभी बच्चों की क्षमताओं को समझना, और सिर्फ प्रतिभाशाली बच्चों को मतलब गिफ्टेड चिल्ड्रन को पहचानना ये नहीं होगा। आइडेंटिफाइंग लर्निंग डिसेबिलिटीज, सीखने की अक्षमता को पहचानना ये भी नहीं होगा। एक अच्छे टीचर का यही, यही काम होता है कि वो समझ सके कि एक स्टूडेंट्स का क्या-क्या एबिलिटी है, क्या कर सकता है, क्या नहीं कर सकता है, उसके हिसाब से वो सभी टीचिंग मेथड का अप्लाई कर सकते हैं और उनका इम्प्रूवमेंट भी कर सकते हैं, राइट। नेक्स्ट है, ये तो हमारा लास्ट क्वेश्चन था। अगर इन क्वेश्चंस का पीडीएफ आपको डाउनलोड करना है तो आप हमारे चैनल Dronacharya Education को सर्च कर सकते हैं टेलीग्राम पर, और उसको ज्वाइन करके आप वहां से इन, इन सारे क्वेश्चंस का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। यदि आपको ये सेशन अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ यदि आपको बहुत अच्छा लगा तो शेयर भी कर सकते हैं। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो ये था हमारा सेशन, तो thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।